Hi, this is NHGREENE from Green English. Today I am going to start parts of speech. सबसे पहले हम समझते हैं पार्ट्स और स्पीच को। पार्ट्स का मतलब होता है हिस्सा, भाग, और स्पीच बोली, भाषा। दुनिया में जितने भी English भाषा में शब्द हैं उन्हें हम आठ भाग में बांटते हैं। जितने भी शब्दों का हम इस्तेमाल करते हैं बोलने में, इन्हें ही हम PARTS OF SPEECH कहते हैं और उन्हें हम उनके काम के अनुसार बांटते हैं। जैसे ही रीड्स अ बुक, यहाँ पे ही एक शब्द, रीड्स एक शब्द, ए एक शब्द और बुक एक शब्द। इस तरह ये चार शब्दों से मिलकर ये वाक्य बना है। यहाँ हम कह सकते हैं कि ये हमारी बोली का एक हिस्सा है। दूसरा मिसाल हम देखते हैं, I have a yellow mango. यहाँ आई एक शब्द, हैव अ येलो मैंगो, पूरे पांच शब्दों से मिलकर बना है और पांचों शब्दों के फंक्शंस अलग-अलग हैं। यहां भी हम कह सकते हैं ये हमारी बोली का एक हिस्सा, एक पार्ट है और इस पार्ट में जितने भी वर्ड्स का इस्तेमाल हुआ है वो वर्ड्स सेम एज English में आठ ही कैटेगरी से वो वर्ड्स आते हैं। इन्हें ही हम PARTS OF SPEECH कहते हैं। अब इनके डेफिनेशन को हम देखते हैं। All words in English are divided into eight parts according to their functions are called parts of speech. Example, cow, he, in, read, etc. अब हम देखेंगे कि ये जो PARTS OF SPEECH हैं, ये इसके कौन-कौन से पार्ट्स हैं। जैसे आठ पार्ट्स हैं, तो पहला पार्ट जो है कौन सा है? पहला noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. अब हम NOUN शुरू करते हैं। पर्सन में हम, अ, तीन नाम देख रहे हैं, रश्मि, गोपाल और मोहिनी। प्लेस में न्यूयॉर्क, थिंग में books, computer and pencil, bird parrot, animal zebra. Feelings और आइडियाज में ऑनेस्टी, कूलनेस, चाइल्डहुड, वार्मथ। ये जितने भी हैं ये सारे नाम हैं और यहाँ पे हम नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं। पर्सन का नाम, प्लेस का नाम, थिंग का नाम, फीलिंग और आइडियाज भी एक नाम, बर्ड और एनिमल, ये सारे नाम। तो जितने भी नाम इस्तेमाल होते हैं उन्हें हम NOUN कहते हैं। तो हम कह सकते हैं noun is the name of everything.
Noun is the name of person, place, animal, bird, feelings और एनीथिंग। आइडिया भी यहाँ पे है। तो जितने भी नाम हैं दुनिया में, जितने भी नाम इस्तेमाल होते हैं वो सारे NOUN हैं। कहीं-कहीं कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जो NOUN के साथ-साथ किसी दूसरे, अ, पार्ट्स का भी फंक्शन करते हैं। जैसे कलर के नेम को हम देखते हैं, रेड। रेड जो है वो NOUN की तरह भी वर्क करता है और रेड ADJECTIVE की तरह भी वर्क, वर्क करता है, लेकिन ज़्यादातर जो है रेड ADJECTIVE की तरह इस्तेमाल होते हैं। तो कलर्स के नेम जितने भी हैं, तो ऑलरेडी हमने, अ, ये बात की कि किसी भी पार्ट्स को समझने के लिए एक बात, अ, बहुत ज़रूरी है कि वो सेंटेंस में किस तरह इस्तेमाल हुआ है, क्या वो वहाँ पे NOUN का फंक्शन कर रहा है या PRONOUN का या अदर PARTS OF SPEECH का। अब PRONOUN शुरू करते हैं। Sohan is my brother, Sohan studies in class fifth. यहाँ पे सोहन का इस्तेमाल हम दो बार करते हैं, जिसकी वजह से ये जो है हमें मोनोटोनस लगता है, ये रिपीटेशन लगता है, NOUN बार बार रिपीट हो रहा है। इससे बचने के लिए हम PRONOUN का इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं। तो हमने सोहन इज माय ब्रदर, यहाँ सोहन के बदले हमने ही लगाया, he studies in class fifth. Rohan has a book, the book is thick. यहाँ अ बुक और द बुक दो बार इस्तेमाल हो रहे हैं। तो इससे बचने के लिए, मोनोटोनस से बचने के लिए, रिपीटेशन से बचने के लिए हमने बुक की जगह इट लगाया। Rohan has a book, it is thick. अब PRONOUN का डेफिनेशन देखते हैं। Pronoun is a word which is used in place of noun. Example, he, she, it, they, you, this, all, everybody, etcetera. यहाँ पे this is a red book और this book is red, दोनों में दिस लगा हुआ है, लेकिन दोनों में फर्क है। एक जगह दिस जो है PRONOUN का काम कर रहा है, दूसरे सेंटेंस में ये ADJECTIVE का काम कर रहा है। जब भी यह किसी NOUN के पहले आए, जैसे दूसरे सेंटेंस में बुक के, बुक के पहले दिस आ रहा है, तो यहाँ पे ये ADJECTIVE का फंक्शन कर रहा है। इस तरह और भी शब्द हैं जो PRONOUN भी हैं और ADJECTIVE भी हैं, जैसे all, all, uh, all books are red, all are intelligent. यहाँ पे ऑल आर इंटेलिजेंट अगर हम कहते हैं तो यहाँ पे ऑल PRONOUN है, लेकिन ऑल बुक्स आर रेड कहेंगे तो यहाँ पे ऑल जो है ADJECTIVE का फंक्शन करेगा। तो डैट, ईच, एटसेट्रा। अब हम ADJECTIVE देखते हैं।
Several books, five books, thick books. Books यहाँ पे NOUN है और इन NOUN को कोई वर्ड है जो क्वालिफाई कर रहा है, उसके मीनिंग में कुछ जोड़ रहा है, कुछ बता रहा है, मॉडिफाई कर रहा है। बुक्स कितनी किताबें, सेवरल बुक्स बहुत सी किताबें, कई किताबें, फाइव बुक्स पांच किताबें, थिक बुक्स मोटी किताबें। इस इमेज में एंग्री मैन, कैसा आदमी, एंग्री, तो एंग्री मैन को क्वालिफाई कर रहा है, उसके मीनिंग में कुछ ऐड कर रहा है। Same as green tree, big tree, tree में ऐड कर रहा है ग्रीन और बिग के मीनिंग को, मीनिंग को बढ़ा रहा है, NOUN के मीनिंग को बढ़ा रहा है, NOUN की विशेषता बतला रहा है। सेम एज रेड रोज, लाल गुलाब, स्मॉल बर्ड छोटी चिड़िया। तो ADJECTIVE को हम डिफाइन कर सकते हैं, an adjective is a word which qualifies a noun and pronoun. It adds more meaning to a noun or pronoun. Example, he is honest. यहाँ ही PRONOUN है और ही को क्वालिफाई कर रहा है ऑनेस्ट, वह ईमानदार है। यू आर इंटेलिजेंट, यहाँ यू, आप, यू PRONOUN है और इंटेलिजेंट ADJECTIVE है जो इसको क्वालिफाई कर रहा है। ADJECTIVE को हम दो तरह से यूज करते हैं, एक एट्रीब्यूटिव यूज ऑफ ADJECTIVE, इसमें जो ADJECTIVE होता है वो जस्ट NOUN के पहले होता है, जैसे this is a red rose या a wise man, an intelligent student. तो ये जो यूज हो रहे हैं ये एट्रीब्यूटिव यूज ऑफ ADJECTIVE है। और प्रेडिकेटिव यूज ऑफ ADJECTIVE में ADJECTIVE जो होता है वो अलोन होता है, जैसे दिस रोज इज रेड, यहाँ रेड जो है ये अलोन है। सेम एज वहाँ ही इज ऑनेस्ट हमने जो इस्तेमाल किया, ये predicative use of an adjective है। एक चीज यहाँ और हम देखते हैं, डिस्क्रिप्टिव ADJECTIVE या ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी, जिसमें ये हम आगे, अ, पढ़ेंगे, जिसमें क्वालिटी की बात हो। अगर उसके पहले हम द को ऐड करते हैं तो वह NOUN बन जाता है और वो भी प्लूरल NOUN बनता है। जैसे द डेफ, बहरे आदमी, बहुत से बहरे आदमी, द ऑनेस्ट, बहुत से ईमानदार आदमी, द पुअर, गरीब लोग, द रिच, अमीर लोग। अब VERB को पढ़ते हैं। Action, he drives a car, वह कार चलाता है। यहाँ एक्शन है, कुछ काम हो रहा। आई एम प्लेइंग, मैं खेल रहा हूँ, यहाँ भी एक काम खेलना है। रवि इज स्विंगिंग, रवि झूल रहा है, यहाँ भी एक झूलना काम है। मोहन इज रनिंग, मोहन दौड़ रहा है, मोहन एक काम कर रहा है। यू आर वॉचिंग टीवी, तुम टीवी देख रहे हो, ये भी एक काम हो रहा है। आई हैव अ कार, मेरे पास कार है, ये अधिकार है, मेरे पास कार है, पोजीशन है।
He has a bicycle, उसके पास बाइसिकल है, यहाँ भी पोजीशन को दर्शाता है। Ravi had a dog, Ravi के पास एक कुत्ता था। मिल्क इज वाइट, दूध उजला होता है, ये स्टेट को बता रहा है, अवस्था को बता रहा है। ही इज ऑनेस्ट, वह ईमानदार है, ये भी एक अवस्था को बताया जा रहा है। तो जहां एक्शन हो, जहां पोजीशन हो, जहां स्टेट ऑफ बीइंग हो, ये सारे जो होते हैं ये VERB होते हैं। तो हम कह सकते हैं, VERB को डिफाइन कर सकते हैं, a verb is a word which shows action, possession और स्टेट ऑफ बीइंग। और ज्यादा एग्जाम्पल देखते हैं, is, are, am, was, were, has, have, had, can, did, does, may, must, go, run, walk, move, etcetera. Verb का जो पोजीशन होता है वो मोस्ट प्रोबेबली ज्यादातर सब्जेक्ट के बाद होता है सी, सिंपल सेंटेंसेस में, जिसको हम स्टेटमेंट कह सकते हैं, असर्टिव सेंटेंस कह सकते हैं। जैसे एक मिसाल के तौर पे हम देखें, आई एम प्लेइंग, एम भी VERB है और प्लेइंग भी VERB है। एम जो है हेल्पिंग VERB है और प्लेइंग मेन VERB है। तो जब सिंपल सेंटेंसेज होंगे, simple sentences that means assertive sentences, तो इनका जो प्लेस होगा हेल्प हेल्पिंग VERB का वो सब्जेक्ट के बाद होता है। लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ये बाहर चले जाते हैं, जैसे एम आई प्लेइंग, तो एम बाहर चला गया, तो एम भी एक VERB है और प्लेइंग भी VERB है, हेल्पिंग VERB मेन VERB. इसके बारे में हम आगे डिटेल्स में भी पढ़ेंगे। अब हम ADVERB शुरू करते हैं। पहले बॉक्स में इट इज गुड बुक, यहाँ गुड जो है वो ADJECTIVE है। ही इज इंटेलिजेंट, यहाँ इंटेलिजेंट ADJECTIVE है। It is a difficult plan, यहाँ डिफिकल्ट ADJECTIVE है। It is a very good book, it is a good book, यह एक अच्छी किताब है। और it is a very good book, यह बहुत अच्छी किताब है। तो यहाँ वेरी जो है गुड को क्वालिफाई कर रहा है, गुड के मीनिंग में कुछ जोड़ रहा है। Same as he is intelligent, he is not intelligent, तो पहले में पहले में वो तेज है, दूसरे में नहीं तेज है, तो नहीं इंटेलिजेंट में के मीनिंग में कुछ जोड़ रहा है। It is a difficult plan and it is an extremely difficult plan, तो एक्सट्रीमली जो है डिफिकल्ट को क्वालिफाई कर रहा है, उसके मीनिंग में कुछ ऐड कर रहा है। दूसरे बॉक्स में देखते हैं ही इज ड्राइविंग, यहाँ ड्राइविंग जो है VERB है, कैट इज रनिंग, यहाँ रनिंग भी VERB है, Maya is writing, writing भी VERB है। He is driving slowly, driving को क्वालिफाई कर रहा है स्लोली, उसके मीनिंग में कुछ जोड़ रहा है कि वो धीरे धीरे चला रहा है। A cat is running, a cat is running fast, बिल्ली तेज दौड़ रही है, तो तेज रनिंग को, दौड़ना को क्वालिफाई कर रहा है। Maya is writing, Maya is writing beautifully, तो ब्यूटीफुली यहाँ राइटिंग को क्वालिफाई कर रहा है। तीसरे बॉक्स में ही रन्स फास्ट, यहाँ फास्ट ADVERB है। ही सैंग लाउडली, लाउडली यहाँ ADVERB है। लेकिन ही रन्स वेरी फास्ट, यहाँ वेरी जो है फास्ट को क्वालिफाई कर रहा है, उसके मीनिंग में कुछ जोड़ रहा है, तो वेरी यहाँ वेरी है। और ही सैंग वेरी लाउडली, यहाँ भी वेरी लाउडली के मीनिंग में कुछ बढ़ा रहा है। तो ये जितने भी यहाँ रेड कलर में वर्ड्स हैं वो सारे ADVERB हैं। तो ADVERB को हम डिफाइन कर सकते हैं। An adverb is a word which qualifies an adjective, verb और ADVERB. या यहाँ भी ए, और ये भी हम कह सकते हैं कि ADVERB जो है ये ऐड करता है more meaning to an adjective, verb और ADVERB. ADVERB के अगर प्लेस की बात करें, स्थान की बात करें, ADVERB कहाँ होता है, तो ADVERB का इस्तेमाल या तो ADVERB आपके वो जस्ट ADJECTIVE के पहले हो सकता है, VERB के जस्ट बाद हो सकता है, या ADVERB के पहले हो सकता है, या कभी-कभी सब्जेक्ट यानी NOUN और VERB के बीच में भी हो सकता है। जैसे नेवर बीच में इस्तेमाल होता है, ऑलवेज बीच में इस्तेमाल होता है। यहाँ पे कुछ पिक आउट द एडवर्ब्स, इसमें ADVERB चुनने हैं जो आप पॉज करके यहाँ पे चुन PREPOSITION. यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं एक टेबल है, उसके ऊपर कुछ किताबें हैं, पेंसिल हैं, उसके नीचे एक छोटा सा कुत्ता है। तो there is a book on the table, table पर कुछ किताबें हैं। A pencil is lying near the books, एक पेंसिल किताबों के बगल में पड़ी हुई है। A dog is under the table, एक कुत्ता टेबल के नीचे है। There is a fan over my head, मेरे सिर के ऊपर एक पंखा है। A parrot is flying in the sky, एक तोता आसमान में उड़ रहा है। तो यहाँ पे हम एक रिलेशन को देख रहे हैं, जैसे book on the table, table पर किताब है, टेबल पर किताब है, यानी NOUN का संबंध बता रहा है कि टेबल पर है। सेम एज पेंसिल के बारे में भी कहा जा रहा है, पेंसिल जो है किताब के बगल में नजदीक है। तो यहाँ भी एक रिलेशन बनाया जा रहा है, रिलेशन बताता है।
कुत्ता कहाँ है? टेबल के नीचे। तो यहाँ भी NOUN के साथ अंडर जो है रिलेशन बताता है। पंखा सिर के ऊपर ओवर रिलेशन को बता रहा है। इन द स्काई आकाश में, यहाँ भी रिलेशन को बताता है। तो PREPOSITION को हम डिफाइन कर सकते हैं कि preposition, a preposition is a word which comes before a noun or pronoun to show it relation to some other words in a sentence. ये NOUN या PRONOUN, अ, के पहले आते हैं और संबंध बताते हैं उनका वाक्य में दूसरे शब्दों के साथ। Example, in, on, at, under, to, into, besides, with, without, between, etcetera. अब ये जो होते हैं ये NOUN या PRONOUN के पहले आते हैं, लेकिन कभी-कभी अगर NOUN या PRONOUN जो हो, जिसे हम ऑब्जेक्ट की तरह जब इस्तेमाल करेंगे, अगर वो ना हो और, अ, प्रीपोजिशनल वर्ड पे जाके कोई सेंटेंस खत्म होता हो, तो वहाँ पे जो PREPOSITION की तरह दिखने वाले जो वर्ड्स होते हैं वो PREPOSITION नहीं ADVERB होते हैं। जैसे कम ऑन, तो यहाँ ऑन ADVERB हुआ। I had never seen him before, तो यहाँ बिफोर जो है वो ADVERB है। CONJUnction, Ram and Mohan is going to market. यहाँ राम और मोहन दो शब्द हैं, दो वर्ड्स हैं और इनको एंड जोड़ता है। Would you like to take tea और कॉफी, यहाँ टी और कॉफी जो हैं दो शब्द हैं और इनको और जोड़ता है। Would you like to take tea और कॉफी, क्या आप क्या लेना पसंद करेंगे, चाय या coffee. Come in the evening और इन द मॉर्निंग, यहाँ come in the evening, in the evening और इन द मॉर्निंग जो है दो फ्रेज हैं और इन दो फ्रेजेस को और जोड़ रहा है। I was playing while Rekha was cooking, I was playing एक सेंटेंस, रेखा वाज कुकिंग एक दूसरा सेंटेंस, इन दोनों को जोड़ रहा है while. Ramesh said that he was going, Ramesh said एक sentence, he was going another sentence, इनको डैट जोड़ रहा है। तो वर्ड्स, फ्रेज और सेंटेंस तीनों जुड़ रहे हैं। तो CONJUNCTION के डेफिनेशन में हम कह सकते हैं a conjunction is a word that joins two words, phrases और सेंटेंसेज।
Example, as, yet, before, because, that, and, और, एट, दो, एटसेट्रा। यहाँ पे पिक आउट द CONJUNCTION है, यहाँ से आप CONJUNCTION जो है आप पॉज करके आप चेक कर सकते हैं कि कौन सा CONJUNCTION है। CONJUNCTION का प्लेस जो है वो दो वर्ड के बीच में, दो फ्रेजेस के बीच में या दो सेंटेंसेस के बीच में है। Interjection, oh I am ruined, alas his father is no more, hurrah we have won the match, bravo well done boys. यहाँ पे कुछ न कुछ फीलिंग्स की बात हुई है, या तो कहीं शोक है, या कहीं क्रोध है, या कहीं खुशी है। ये हमारे फीलिंग को दर्शाता है। जो फीलिंग को दर्श-, दर्शाने वाले वर्ड्स होते हैं, शब्द होते हैं, उन्हें हम INTERJECTION कहते हैं। तो INTERJECTION को हम डिफाइन कर सकते हैं, and interjection is a word which expresses some sudden feelings, जैसे alas, oh, bravo etcetera. We must put exclamation marks that the words. ये जब भी वर्ड खत्म हो उनके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क्स जो है बिल्कुल इस्तेमाल होने चाहिए। यहाँ पिक आउट द INTERJECTION है, यहाँ से कुछ INTERJECTION आप पॉज करके देख सकते हैं और चुन सकते हैं। कुछ ग्रामेरियन इन आठ PARTS OF WORDS और स्पीच के अलावा भी कुछ पार्ट्स को रखते हैं, जैसे articles. Articles a and the को कहते हैं, वो इन पा-, आठ PARTS OF WORDS से अलग इसे रखते हैं। पार्टिसिपल जैसे रनिंग, प्लेइंग, ये जब ADJECTIVE की तरह इस्तेमाल हो, और जीरंड वर्बल, अ, NOUN जिसे कहते हैं, जब, अ, जब कोई भी VERB में I N G जोड़कर हम उसे NOUN की तरह इस्तेमाल करते हो। कुछ, कुछों ने तो ए एन डी को जो है वो स्पेशल KINDS OF ADJECTIVE भी कहा है। अब एक बार हम सेंटेंस में डिफरेंट PARTS OF SPEECH को पहचान लेते हैं। जैसे पहला sentence, Ravi has a beautiful cap. यहाँ रवि नाम है, NOUN, हैज पोजीशन को बताता है तो ये VERB हो गया। ए जो है आर्टिकल, ब्यूटीफुल कैप को क्वालिफाई करता है तो ब्यूटीफुल ADJECTIVE, और कैप जो है NOUN. मोस्टली जो है ADJECTIVE, वैसे हम लोगों ने ऑलरेडी देखा ADJECTIVE दो तरह से इस्तेमाल होते हैं, जब NOUN से पहले है तो ADJECTIVE. दूसरा सेंटेंस हम देखते हैं, हेलो कम हियर। हेलो के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क्स है तो हेलो जो है यहाँ पे INTERJECTION है, कम हमारा VERB है और हियर जो है वह ADVERB है।
थर्ड देखते हैं, he spoke in a sweet voice. He pronoun है, NOUN के बदले इस्तेमाल हो रहा है। स्पोक जो है VERB है, इन रिलेशन बता रहा है तो इन हमारा PREPOSITION है, a article, sweet voice, voice noun है और स्वीट उसे क्वालिफाई कर रहा है तो ये ADJECTIVE है। India is our motherland, India नाम noun, is helping verb, verb हुआ, आवर मदरलैंड के पहले है ADJECTIVE और motherland noun. The sun rises in the east, the article, sun नाम है noun, rises verb, in preposition, the article और east noun. My father is very wise, my father, father noun, उसके पहले my adjective, is verb, very adverb, wise adjective है। यहाँ ADJECTIVE को वेरी क्वालिफाई कर रहा है। Great God exclamation marks, it is a black snake. तो यहाँ ग्रेट गॉड आपका INTERJECTION, इट PRONOUN है, इज VERB है, ए आर्टिकल है, ब्लैक ADJECTIVE है जो स्नेक को क्वालिफाई कर रहा है और स्नेक जो है NOUN है। बस इतना ही। आगे आ, मुझे आशा है कि आपको पहचानने में मुश्किल नहीं होगी और ये काफ़ी हमारा इंटरेस्टिंग वीडियो भी रहेगा, मैं जहाँ तक उम्मीद रखता हूँ।